नमस्कार, Edusat Lecture में आप सबका स्वागत है। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग चर्चा कर रहे हैं Hindi Upanyas Ki Vikas Yatra. कल हम लोगों ने प्रारंभिक दौर के उपन्यास के यात्रा पर हम लोगों ने विशेष तौर पर चर्चा किया था। आज हम लोग उस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे और द्विवेदी युगीन उपन्यास की क्या खासियत है, कौन-कौन से लोग उसमें योगदान दिए, उन सभी बिंदुओं पर आज बात होगी। और इस पर चर्चा के लिए हैं जाने माने साहित्यकार doctor Puran Chand Tandon, doctor P C Tandon साहब। आप दिल्ली विश्वविद्यालय में Hindi पढ़ाते हैं, साथ ही पचास से अधिक पुस्तकों के रचयिता हैं। खास पुस्तकें जो हैं उसको मैं बताना चाहूँगा, मध्यकालीन कृष्ण का काव्य की सौंदर्य साधना, दूसरी पुस्तक है आजीविका साधक Hindi, एक अनुवाद से रिलेटेड पुस्तक, उसका नाम है अनुवाद साधना। साथ ही वस्तुनिष्ठ Hindi किस पचास से भी अधिक पुस्तकों के रचयिता हैं। तो निश्चित तौर पर इनके ज्ञान से आज हम लोगों को Hindi उपन्यास के विकास यात्रा को समझने में लाभदायक साबित होगा। इस उम्मीद के साथ डॉक्टर पी सी टंडन को आमंत्रित करते हैं कि आप अपना व्याख्यान शुरू करें। Welcome sir.
नमस्कार दर्शकों, जैसा कि हमने चर्चा की थी अपने विगत व्याख्यान में, वह था भारतेंदु युगीन उपन्यास की स्थिति और स्वरूप क्या है। इससे पहले हमने यह भी जाना था कि उपन्यास का अर्थ क्या है, उपन्यास का स्वरूप, उसके आयाम क्या हैं और Hindi में उपन्यास का आगमन वो किस तरह से अंग्रेज़ी और बंगला से प्रभावित होकर हमारे यहाँ पहुँचा और कैसे मौलिक अनुवाद उपन्यास लेखन और अनूदित उपन्यासों का सृजन, इसकी एक श्रृंखला हमारे सामने आई। और भारतेंदु युग में बहुत बड़े-बड़े रचनाकार, साहित्यकार उपन्यास कर्म में लगे रहे और उन्होंने प्रवृत्ति के आधार पर, विषय वस्तु के आधार पर, कथानक के आधार पर किस तरह के उपन्यासों का सृजन किया, उनकी सामाजिक उपादेयता या उनके सामाजिक सरोकार क्या हैं, इन पर हमने चर्चा की थी। आज हम इसकी दूसरी श्रृंखला की ओर बढ़ रहे हैं और हम जानते हैं कि भारतेंदु युग के बाद आधुनिक Hindi साहित्य में एक महत्वपूर्ण युग है जिसको हम द्विवेदी युग के नाम से जानते हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी Hindi साहित्य के आधुनिक युग के और पूरे Hindi साहित्य के परिप्रेक्ष्य में अगर हम विचार करें तो एक बड़े हस्ताक्षर हैं। वो एक साहित्यकार के रूप में, रचनाकार के रूप में, संपादक के रूप में, एक समाज सुधारक के रूप में और न जाने कितने आयाम उनके व्यक्तित्व के हैं जो उनकी साहित्यिक प्रतिभा को हमारे सामने प्रकट भी करते हैं। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से जिस युग को आधुनिक काल में जाना जाता है, उसमें उपन्यास लेखन की स्थिति और स्वरूप क्या रहा, आज हम उस पर थोड़ी चर्चा करेंगे और उसके बाद फिर अगले चरण में हम प्रेमचंद युग के उपन्यासों की बात करेंगे। तो मित्रों, द्विवेदी युग, जिसको हम गद्य काल भी कहते हैं, गद्य विधाओं का युग भी कहते हैं, तो गद्य विधाओं की दृष्टि से वह बहुत ही समृद्ध काल था। यूँ तो आधुनिक गद्य के विकास की जब हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि भारतेंदु युग, द्विवेदी युग या इसके बाद के युग की जो गद्य विधाएं हैं, उपन्यास है, कहानी है, नाटक है, एकांकी है, संस्मरण है, रेखा चित्र है, आदि आदि, तो इस पूरे युग को गद्यकाल के नाम से भी जाना गया। लेकिन महावीर प्रसाद द्विवेदी के युग में गद्य विधाओं का बहुत विस्तार हुआ और व्यापक स्तर पर इसमें लेखन हुआ। इस युग के गद्य लेखक थोड़ा सा परिवर्तन हुआ भारतेंदु युग के गद्य लेखकों में और इस युग के गद्य लेखकों में। इस युग के गद्य लेखक रहस्यमयी अद्भुत घटनाओं को कथानक में पिरोते रहे, यानी चमत्कारी घटनाएं, आश्चर्य सूचक घटनाएं, कुछ ऐसी घटनाओं को उन्होंने पिरोया। एक अनजान, एक अपरिचित दुनिया, रहस्यमयी दुनिया जिसके बारे में हम कल्पना भी नहीं कर पाते, ऐसे ऐसे संसार की दुनिया, ऐसे ऐसे संसार में, ऐसी दुनिया में पाठकों को ले जाने का, वहाँ भ्रमण कराने का, वहाँ के घटनाक्रमों से परिचित कराने का, वहाँ के पात्रों से साक्षात्कार कराने का ये काम इस युग के लेखकों ने अपने औपन्यासिक साहित्य के माध्यम से, कथा साहित्य के माध्यम से बखूबी किया और उसको बड़ी संख्या में पाठक भी मिले। रोमांच, कौतूहल तथा जिज्ञासा, इन तीनों बिंदुओं को, रोमांच, कौतूहल और जिज्ञासा, इनको पैदा करने वाली जो रहस्यमयी घटनाएं थीं, उन घटनाओं से इन उपन्यासकारों ने पाठकों का भरपूर मनोरंजन किया। ए, एक दौर था, एक एक युग था कि इस प्रकार के उपन्यासों की शैली लोक स्वीकृत हो रही थी और ऐसे उपन्यासों का लेखन न केवल प्रतिष्ठित साहित्यकार कर रहे थे, अपितु जो हाशिए पर बैठे हुए लोग थे वो भी ऐसी रचनाओं का सृजन कर रहे थे और ये परंपरा काफ़ी देर तक बाद में चलती भी रही। दरअसल ऐसे विषयों के माध्यम से मनोरंजन करना उस समय के पाठकों की मनोवृत्ति भी थी, उनकी मानसिकता भी थी। परिणामतः जीवन और समाज की जो वास्तविकता है, जो यथार्थ है, जो चुनौतियां हैं, जो समस्याएं हैं, उन सब से ये उपन्यास कुछ कुछ दूर था, कुछ परे था। उस उन चुनौतियों को इन उपन्यासों ने, इन उपन्यासकारों ने उस रूप में स्वीकार नहीं किया जिस रूप में बाद की औपन्यासिक रचनाओं ने या उपन्यासकारों ने किया था। महावीर प्रसाद द्विवेदी युग के उपन्यासों को यदि हम एक सुविधा की दृष्टि से वर्गीकरण करें, उसका विभाजन करें, तो हम देख सकते हैं कि इस युग के उपन्यासों में प्रवृत्ति के आधार पर पांच वर्ग हमें मिलते हैं। सामान्यतः पांच वर्गों की चर्चा की जाती है। पहला वर्ग वह है जो तिलस्मी और अय्यारी विषयक उपन्यासों का है, जिसमें तिलस्म का और अय्यारी सामर्थ्य का बखूबी चित्रण और प्रस्तुतिकरण किया गया। दूसरा वर्ग है जासूसी, रहस्यात्मक और कौतूहल विषयक उपन्यासों का। इसमें जासूसी घटनाक्रमों का, उनकी बुनावट का, पात्रों की जासूसी वृत्ति आदि का, फिर रहस्य और रोमांच आदि का, इनका चित्रण, कौतूहल पैदा करना, जिज्ञासा पैदा करना, इनका भी चित्रण किया गया। अद्भुत तीसरा वर्ग है अद्भुत और आश्चर्यजनक घटनाक्रमों से ओतप्रोत उपन्यासों के लेखन का। ऐसी ऐसी घटनाओं को उपन्यासों में पिरोया गया, कथानकों में डाला गया या उनसे पात्रों को, चरित्र चित्रण को जोड़ा गया कि विश्वसनीय ही नहीं लगता कि ऐसा भी हो सकता है, जिनको हम सुपरमैन कहते हैं, उस तरह की घटनाक्रमों को जोड़ने का सिलसिला रहा। ऐतिहासिक चौथा वर्ग है ऐतिहासिक और राष्ट्रीय गौरवगान वाले उपन्यासों के लेखन का। और पांचवा वर्ग है सामाजिक समस्याओं, घटनाओं और विषयों से संबद्ध उपन्यास लेखन का। तो कुल मिलाकर ये पांच वर्ग हैं जो महावीर प्रसाद द्विवेदी युग में उपन्यासकारों के समस्त उपन्यासों को उनकी कथावस्तु के आधार पर, उनकी प्रवृत्तिगत वैशिष्ट्य के आधार पर हम विभक्त कर सकते हैं, बांट सकते हैं। अब हम इन पांचों वर्गों पर थोड़ी चर्चा करें कि इन वर्गों में जो उपन्यास लिखे गए अलग अलग, उनमें औपन्यासिक स्वरूप क्या था। पहला वर्ग जिसकी बात हमने, जिसकी चर्चा हमने की, तिलस्मी अय्यारी उपन्यासों की श्रृंखला के रूप में हमारे सामने आता है। तो तिलस्मी अय्यारी उपन्यासों में एक बड़ा नाम जिसका संकेत, जिसकी चर्चा हमने प्रारंभिक दौर तौर पर भारतेंदु हरिश्चंद्र युग में भी की है, वो है देवकी नंदन खत्री के उपन्यासों का। देवकी नंदन खत्री का आगमन तो भारतेंदु युग में हो गया था, लेकिन उनका उन्नयन और विकास वो महावीर प्रसाद द्विवेदी युग में हुआ। तो देवकीनंदन खत्री जिनके उपन्यासों को पढ़ने के लिए उस जमाने में उर्दू भाषी मानसिकता के लोग, उर्दू भाषी लोग या अन्य भाषा भाषी लोगों ने हिंदी का शिक्षण ग्रहण किया, हिंदी सीखी, क्योंकि उनके उपन्यासों ने एक तरह से उपन्यास जगत में तहलका मचा दिया था। तो इस दौर में आते आते, महावीर प्रसाद द्विवेदी युग में आते आते खत्री जी के कुछ उपन्यास हमारे सामने आए। एक है काजर की कोठरी, जो 1902 में हमारे सामने आया, प्रकाशित हुआ। दूसरा उपन्यास है अनूठी बेगम, जो 1905 में लिखा गया। तीसरा उपन्यास है गुप्त गोदना, जो 1906 में लिखा गया। और चौथा उपन्यास है भूतनाथ, जिसके छह भाग इस दौर में स्वयं देवकीनंदन खत्री द्वारा लिखित प्रकाशित हुए। ये 1906 की रचना है। भूतनाथ के छह खंड हमारे पास आए। इस देवकीनंदन खत्री के औपन्यासिक सृजन का अवदान निश्चित रूप से इस युग में और पूरे हिंदी उपन्यास जगत में महत्वपूर्ण रहा है। आज भी खत्री जी के उपन्यासों की पठनीयता बाकायदा विद्यमान है। जो लोग कथा साहित्य को पढ़ना चाहते हैं, उससे आनंदित होना चाहते हैं, वो इन उपन्यासों का लाभ अभी भी लेते हैं। इसी परंपरा में हरे कृष्ण जौहर एक दूसरे उपन्यासकार कथाकार हैं। उन्होंने मयंक मोहिनी नाम से या माया महल नाम से 1901 में एक उपन्यास लिखा, जिसकी लोक स्वीकृति हुई और पठनीयता भी हुई। कमल कुमारी 1902 में एक दूसरा उपन्यास उन्होंने लिखा। निराला नकाब पोश, ये तीसरा एक उपन्यास है जो 1902 में लिखा गया। और भयानक खून, ये 1903 में लिखा गया एक अन्य उनका उपन्यास है हरे कृष्ण जौहर का। इस तरह हम देखते हैं कि उपन्यासों की दुनिया में द्विवेदी युग में जो चर्चित उपन्यासकार हैं उसमें प्राथमिक स्तर पर पहला नाम खत्री जी का था और दूसरा नाम हरे कृष्ण जौहर जी का। ये उपन्यास जो उस समय लिखे गए, इन्हें इन्होंने हिंदी जगत में अपनी एक विशेष स्थान और भूमिका सुनिश्चित की। किशोरीलाल गोस्वामी एक अन्य उपन्यासकार इस युग में थे, जिन्होंने तिलस्मी शीश महल नाम से एक बहुत ही माने चर्चित और लोकप्रिय उपन्यास का सृजन किया, जो 1905 में लिखा और प्रकाशित हुआ। रामलाल वर्मा नाम के एक अन्य उपन्यासकार हैं, उन्होंने पुतली महल नाम से 1908 में तिलस्म तिलस्म को शामिल करते हुए एक ऐसा उपन्यास लिखा जो इसी परंपरा को आगे बढ़ाने का काम करता है। दुर्गा प्रसाद खत्री जो देवकीनंदन खत्री के पुत्र हैं, उन्होंने खत्री जी द्वारा लिखित भूतनाथ, जिसकी चर्चा अभी हमने की, जो छह भागों में देवकीनंदन खत्री लिख गए थे, उन छह भागों के आगे के भाग, आगे के खंड, इनका सृजन उनके पुत्र दुर्गा प्रसाद खत्री ने किया। तो ये भी एक महत्वपूर्ण बात है कि कहीं संयुक्त लेखन में भी उपन्यास लिखे गए, पति पत्नी दोनों ने मिलकर भी उपन्यास लिखे, कहीं दो लेखकों ने मिलकर भी इस तरह के प्रयोग किए, लेकिन ये एक नया प्रयोग था कि जो देवकीनंदन खत्री ने छह भाग लिखे थे भूतनाथ के, उसके अगले खंडों का सृजन उनके पुत्र दुर्गा प्रसाद खत्री ने किया था। इस तरह दूसरा, ये पहला वर्ग है जो जिसकी चर्चा हमने की। फिर दूसरा वर्ग हमारे सामने आता है जिसमें जासूसी उपन्यासों का सृजन और उसकी एक लंबी परंपरा विद्यमान है। इस श्रृंखला में बड़ा और पहला नाम है गोपाल दास गहमरी का, जिनकी चर्चा हम भारतेंदु युग में भी कर चुके हैं। वहां भी उन्होंने इस प्रकार के उपन्यासों का सृजन किया था। 1866 से 1946 तक का समय इनका है और इन्होंने लंबे समय तक, लगभग 70-80 साल तक ये इस तरह के कार्य में लगे रहे। गहमरी जी ने अंग्रेजी के प्रसिद्ध और जासूसी उपन्यासकार Arthur Conan Doyle, Arthur Conan Doyle जिनका समय अठारह सौ उनसठ से 1930 का है, इनके द्वारा लिखित बहुत ही चर्चित प्रसिद्ध उपन्यास द स्टडी इन स्कारलेट नाम से अंग्रेजी में लिखित एक उपन्यास है, उन अठारह सौ सतासी में लिखा गया। इस द स्टडी इन स्कारलेट नाम के उपन्यास का हिंदी में अनुवाद किया गहमरी जी ने, उसका नाम रखा गोविंद राम। और गोविंद राम का प्रकाशन, अनुवाद और प्रकाशन सन 1905 में हुआ। और निश्चित ही ये अंग्रेजी से हिंदी में अनुदित नाटकों, उपन्यासों की जो श्रृंखला शुरू हुई थी भारतेंदु युग में, उसका विकास था। और इस उपन्यास को हिंदी के पाठकों ने बहुत सराहा और बड़े स्वागत किया, अभिनंदन किया उसका। गहमरी जी के जासूसी उपन्यास बहुत लोकप्रिय हुए, बहुत पठनीय हुए और उन्हें रीडर मिला, उनको पाठक मिला। उनकी पठनीयता लगातार क्रमशः बढ़ती चली गई। जैसे जैसे उनका कोई नया उपन्यास आता था वैसे वैसे उनकी लोकप्रियता बढ़ती जा रही थी। ऐसे उनके अनेक उपन्यास हैं जिनकी चर्चा की जा सकती है, जिनमें से कुछ उपन्यासों के नाम, क्योंकि मैं ये, ये भी हम चाहते हैं कि ये जो औपन्यासिक शीर्षक हैं, इनके जो नाम हैं, इनसे भी पता लगता है कि किस तरह के उपन्यास लेखन की वृत्ति उस समय थी। सरकटी लाश, ये 1900 में लिखा गया एक उपन्यास है, सरकटी लाश। दूसरा शीर्षक है चक्करदार चोरी, ये 1901 में लिखित है। इसी तरह 1901 में जासूस की भूल, जासूस से जो भूल हुई उसको ये शीर्षक है उसका, जासूस की भूल। इसी तरह जासूस पर जासूसी 1904 में लिखा गया एक अन्य उपन्यास है। जासूस चक्कर में 1906 में लिखा गया उपन्यास है। इंद्रजालिक जासूस, ये 1910 का उपन्यास है। और गुप्त भेद 1913 का उपन्यास है। और जासूस की अय्यारी, ये 1914 का उपन्यास है। ये सारे उपन्यास इनके शीर्षक इस बात के साक्षी हैं, गवाह हैं कि ये उपन्यास किस तरह के, कैसा कथानक, कैसा घटनाक्रम, कैसी संवाद योजना या पात्र योजना इनमें रही होगी। इस सारे उपन्यासों को हम देखें तो ये सब हिंदी जगत में पाठक वर्ग में बहुत ही प्रशंसनीय और सराहनीय रहे। जासूसी उपन्यास लेखन के क्षेत्र में श्री रामलाल वर्मा का नाम, श्री किशोरीलाल गोस्वामी का नाम और श्री जय रामदास गुप्त का नाम भी आता है। इन्होंने भी इस क्षेत्र में नए नए प्रयोग, नई नई कथा वस्तु इसका इसकी कल्पना की, उसका सृजन किया और उपन्यासों के रूप में उन्हें प्रस्तुत किया। इस तरह ये दूसरा वर्ग था जो जासूसी उपन्यासों का था। तीसरा वर्ग अर्थात जिसको हमने अद्भुत और आश्चर्यजनक घटनाओं पर केंद्रित उपन्यासों के सृजन की श्रृंखला के रूप में अभी जिसकी चर्चा हमने की थी, इस वर्ग में लेखन प्रविधि और लेखन तकनीक, ये जासूसी या तिलस्मी नहीं थी। जैसे कि पहले वर्ग में तिलस्मी और अय्यारी थी, दूसरे में जासूसी थी, इस वर्ग ने इनसे हटकर एक तीसरा पक्ष हमारे सामने रखा कि ऐसी घटनाएँ, ऐसे पात्र, ऐसे कथानक लाओ कि पाठक जो है वो हतप्रभ हो जाए, वो आश्चर्यचकित हो जाए, उसको आ, कल्पना करने में भी थोड़ा श्रम करना पड़े, इस तरह की घटनाएँ। ऐसे उपन्यास इसी लोक के रहस्यमय या गुह्य कक्षों का उद्घाटन करते हैं। बहुत सारे रहस्यमय कक्ष, गुह्य कक्ष, उनका उद्घाटन इन उपन्यासों के माध्यम से हुआ। रेनॉल्ड्स, जो अंग्रेजी भाषा में जिन्होंने उपन्यासों का सृजन किया, रेनॉल्ड्स का एक उपन्यास था Mysteries of the Court of London, Mysteries of the Court of London. <clears throat> अंग्रेजी में लिखित इस उपन्यास का हिंदी में अनुवाद हुआ लंदन रहस्य नाम से, लंदन रहस्य। और ये लंदन रहस्य उपन्यास जब प्रकाशित हुआ तो इसने हिंदी पाठकों को बहुत तेजी से आकृष्ट किया और इसकी तरफ बहुत सारे पाठक उन्मुख हुए, उन्होंने इसका आनंद लिया। श्री विट्ठल दास नागर का किस्मत का खेल 1905 में एक उपन्यास आया। श्री बांकेलाल चतुर्वेदी का खौफनाक खून 1912 में, खौफनाक खून, इस शीर्षक से ही पता लगता है कि उपन्यास की कथावस्तु क्या होगी। श्री निहालचंद वर्मा का प्रेम का फल या मिस जोहरा, ये 1913 में लिखा गया उपन्यास है। श्री प्रेम विलास शर्मा का एक उपन्यास आया प्रेम माधुरी या अनंग कांता, 1915 में लिखा गया ये उपन्यास है। और श्री दुर्गा प्रसाद खत्री, जिनकी चर्चा अभी हमने की थी, जो देवकी नंदन खत्री के सुपुत्र हैं, उन्होंने अद्भुत भूत 1916 में एक उपन्यास लिखा। तो कुल मिलाकर ये सारे उपन्यास ऐसे थे जिनमें घटनाओं का, चाहे वो प्रमुख घटना हो चाहे गौण घटना हो, चाहे वो मुख्य पात्रों, नायक नायिका आदि हो चाहे गौण पात्र हो, इनकी बुनावट, इनकी इनका रचना विधान इस तरह से तैयार किया कि पाठक जो है वह इस एक अद्भुत लोक में, एक विचित्र लोक में इनके माध्यम से पहुँच जाता था और उनको उसका आनंद भी मिलता था। तो ये तीसरा वर्ग था जिसको हमने उपन्यास की श्रृंखला में देखा। <clears throat> चौथा वर्ग है जिसको हम ऐतिहासिक या राष्ट्रीय गौरव गान विषयक उपन्यासों की श्रृंखला के रूप में देखते हैं। हिस्टोरिकल यानी ऐतिहासिक बहुत सारे तथ्यों का, पात्रों का, घटनाओं का इन उपन्यासों में रचनात्मक उपयोग किया गया। ऐसे राष्ट्रनायकों का, राष्ट्र चरित्रों का इन उपन्यासों के माध्यम से उनको नायक आदि बनाकर, नायिका आदि बनाकर प्रस्तुतिकरण किया गया।
इसमें मुगलकालीन इतिहास सर्वाधिक प्रतिबिंबित हुआ, क्योंकि इस दौर से पहले का जो समय था वो मुगलकालीन बादशाहत का समय था और एक के बाद एक श्रृंखलाबद्ध रूप से हम देख सकते हैं कैसे मुगल शासन का विकास हुआ। तो उस सब का इतिहास इन उपन्यासों में कहीं ना कहीं प्रतिबिंबित हुआ। ये उपन्यास हैं जो हैं तो उपन्यास, लेकिन कल्पना मिश्रित है। ये कोई इतिहास की घटनाओं का या पात्रों चरित्रों का ब्यौरा नहीं है। इनमें सृजनात्मकता के कारण उपन्यासकार या कथाकार या रचनाकार की कल्पना शक्ति का जो बहुत क्रिएटिव होकर, जो बहुत रचनात्मक होकर हमारे सामने आती है, उसका बड़ा सुंदर समावेश हुआ। इसलिए इतिहास तत्व का अगर विशुद्ध इतिहास तत्व खोजने निकलेंगे तो उसका अभाव इन उपन्यासों में मिलेगा। ये प्रामाणिक ऐतिहासिक उपन्यास नहीं है, लेकिन उसमें इतिहास की घटनाओं को और कल्पना की शक्ति को मिलाकर बहुत सुंदर उपन्यासों का निर्माण या सृजन किया गया। इतिहास की उन घटनाओं को इन उपन्यासकारों ने चुना जिनमें पाठकों के लिए कुतूहल हो, जिज्ञासा हो, आगे जानने, आगे बढ़ने, आगे पढ़ने की इच्छा शक्ति पैदा हो और रहस्य रोमांच वाली वृत्ति भी उसमें कहीं रहे, ताकि पाठक बंधा रहे और वो इसमें आनंद ले सके। इस काल के ऐतिहासिक उपन्यासकारों में अगर हम कुछ जिन्होंने ऐतिहासिक ऐतिहासिक उपन्यास लिखे, ऐसे कुछ उपन्यासकारों की चर्चा अगर करें तो देख सकते हैं किशोरीलाल गोस्वामी का नाम उल्लेखनीय है, गंगा प्रसाद गुप्त का नाम महत्वपूर्ण है, जयराम दास गुप्त का नाम भी निश्चित रूप से महत्वपूर्ण है और मथुरा प्रसाद शर्मा आदि का नाम भी इसी श्रृंखला में, इसी परंपरा में जिन्होंने ऐतिहासिक उपन्यासों का सृजन लगातार किया था, ले सकते हैं। किशोरीलाल गोस्वामी के उपन्यासों में जब हम दृष्टि डालते हैं कि किशोरीलाल गोस्वामी ने इस तरह के ऐतिहासिक उपन्यास लिखे तो कौन से उपन्यास लिखे, उन पर जब नज़र डालें तो तारा व क्षात्र कुल कमलिनी नाम से, तारा व क्षात्र कुल कमलिनी नाम से 1902 में ये उपन्यास उन्होंने लिखा। सुल्ताना रजिया बेगम व रंग महल के हलाहल, उस समय उपन्यासों के शीर्षक देने का जो की जो पद्धति थी, जो तरीका था, वो इसी प्रकार का था। और सुल्ताना रजिया बेगम व रंग महल में हलाहल, ये 1904 में लिखा गया एक उपन्यास है। मल्लिका देवी या बंग सरोजिनी, ये 1905 में लिखा गया किशोरीलाल गोस्वामी जी का ही एक उपन्यास है। लखनऊ की कब्र व शाही महल सरा, लखनऊ की कब्र व शाही महल सरा, ये 1917 में लिखा गया एक उपन्यास है। इस तरह हम देखते हैं कि ऐतिहासिक दृष्टि से बहुत से चर्चित उपन्यास हमारे सामने आए और लोकप्रिय भी हुए और उसमें किशोरीलाल गोस्वामी के ये कुछ उपन्यासों का उल्लेख हमने किया। इसके बाद गंगा प्रसाद गुप्त के भी इस श्रृंखला में कुछ उपन्यास आए जो बहुत महत्वपूर्ण थे। उनमें देखें नूर जहां, <clears throat> जैसा मैंने कहा पहले कि मुगल बादशाहत, उसके चरित्रों, उसके नायकों, उसकी घटनाओं को ध्यान में रखकर इस तरह के उपन्यास लिखे गए। तो 1902 में गंगा प्रसाद गुप्त ने नूर जहां नाम से एक उपन्यास लिखा जो बड़ा लोकप्रिय हुआ। कुमार सिंह सेनापति 1903 में दूसरा उपन्यास है उन्हीं का, और हम्मीर नाम से 1903 में एक तीसरा उपन्यास है। हम्मीर को लेकर मध्यकाल में भी खूब लिखा गया, हम्मीर रासो भी लिखा गया, हम्मीर हट भी लिखा गया। इधर हम्मीर नाम से एक उपन्यास 1903 में लिखा गया और ये बहुत चर्चित हुआ और आज भी अगर उस उपन्यास को पढ़ते हैं तो उसमें रोचकता का बाकायदा पुट मिलता है। जयरामदास गुप्त के उपन्यासों में जब हम ऐतिहासिकता की दृष्टि से विचार करें तो कश्मीर पतन 1907 में लिखा गया एक महत्वपूर्ण उपन्यास है जो हमारे सामने आता है। नवाबी परिस्तान व वाजिद अली शाह, नवाबी परिस्तान व वाजिद अली शाह, वाजिद अली शाह एक बड़ा महत्वपूर्ण नाम है। उनका 1909 में चारित्रिक उनकी जो विशेषताएं हैं और उनके घटनाक्रम है उनको ध्यान में रखकर ये उपन्यास लिखा गया। मलका चांद बीबी 1909 में लिखा गया एक अन्य उपन्यास है, यह भी जयराम दास गुप्त द्वारा लिखित है। तो हमने देखा कि कैसे किशोरीलाल गुप्त ने या कैसे गंगा प्रसाद गुप्त ने, जयराम दास गुप्त ने इस श्रृंखला में बहुत सारे उपन्यास लिखे और ऐतिहासिकता को उन्होंने केंद्र में रखकर महत्वपूर्ण कार्य किया। इन उपन्यासों की ऐतिहासिकता निश्चित ही पूर्णतः प्रामाणिक नहीं है। अगर हम इतिहास को इन उपन्यासों में खोजने निकलेंगे तो शायद उसकी प्रामाणिकता संदिग्ध है, उस पर हमें नहीं जाना चाहिए। लेकिन उन्होंने इतिहास और कल्पना का एक अद्भुत मिश्रण करके मनोरंजन की दृष्टि से, रोचकता की दृष्टि से और शिक्षा ज्ञान की दृष्टि से ये उपन्यास लिखे। द्विवेदी युग के सर्वाधिक सशक्त और महत्वपूर्ण उपन्यासकारों में किशोरीलाल गोस्वामी का नाम ही लिया जाता है। किशोरीलाल गोस्वामी को इस युग का एक प्रकार से प्रवर्तन करने वाला उपन्यासकार माना जाता है। इनका समय 1865 से 1932 के बीच का है, सन की दृष्टि से हम विचार कर रहे हैं। इस तरह ये चौथा वर्ग था जो ऐतिहासिक उपन्यासों की श्रृंखला का था, और पांचवा तथा अंतिम वर्ग इस द्विवेदी युग के उपन्यासों में वह है सामाजिक सांस्कृतिक उपन्यासों का। क्योंकि समाज में जो चुनौतियां थी, जो विद्रूपताएं थीं, जो त्रुटियां थीं, जो दोष थे, और समाज के रीति रिवाजों को लेकर, दकियानुसी परंपराओं को लेकर, तमाम इस प्रकार की सामाजिक दोषों को लेकर ये चिंतन उपन्यासकारों ने, साहित्यकारों ने समय समय पर किया था। तो ये उपन्यास सर्वाधिक लोकप्रिय हुए, जो इस प्रवृत्ति को केंद्र में रखकर जहाँ संस्कृति की बात भी की गई, समाज की बात भी की गई, उसके सकारात्मक नकारात्मक पहलुओं को उजागर भी किया गया। ऐसे उपन्यासों की श्रृंखला में हम अगर देखें तो लज्जाराम शर्मा का नाम महत्वपूर्ण है, जिन्होंने अठारह से 1931 तक के बीच में इन उपन्यासों का सृजन किया। किशोरी लाल गोस्वामी 1865 से 1932 के बीच में इसी तरह के अनेक उपन्यास लिख रहे हैं। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध बहुत बड़ा नाम है। हम जानते हैं कि हरियोध जी का गद्य और पद्य का जो सृजनात्मक अवदान है निश्चित ही वो बहुत बड़ा है और आधुनिक युग के, के प्रारंभ में उनके इस साहित्यिक प्रदेय को हम मुक्त कंठ से स्वीकार भी करते हैं, उसकी उसका स्वागत करते हैं। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध ने भी कुछ नए प्रयोग करके उपन्यासों का सृजन किया। अठारह से 1941 तक का समय इनका रहा। ब्रजनंदन सहाय, राजा राधिका रमण प्रसाद सिंह और मन्नन द्विवेदी, जिनका समय अठारह सौ चौरासी से 1921 है, ये कुछ अन्य उपन्यासकार हैं जो इस श्रृंखला में सामाजिक समस्याओं को लेकर, सांस्कृतिक संदेश को लेकर तमाम तरह के उपन्यास लिख रहे थे। लज्जाराम शर्मा ने इन सामाजिक सांस्कृतिक उपन्यासों की श्रृंखला को जब आगे बढ़ाया और उसमें जो योगदान उन्होंने किया, उसमें आदर्श दंपत्ति नाम का एक उपन्यास लिखा। आदर्श दंपत्ति, जैसा कि शीर्षक से ही स्पष्ट है, ये 1904 में लिखा गया उपन्यास है कि एक परिवार में पति पत्नी का आदर्श स्थान, आदर्श भूमिका या उनके आदर्श संबंध कैसे होते हैं, वो किस तरह का जीवन यापन करते हैं, ये उस समय के समाज में संदेश देना इनका अभिप्राय था। और ये चाहते थे कि पति पत्नी के संबंधों को माधुर्य से भरा हुआ, परस्पर विश्वास से भरा हुआ कैसे बनाया जाए। तो उन्होंने आदर्श दंपत्ति नाम से एक उपन्यास लिखा। बिगड़े का सुधार अथवा सती सुख देवी, इस शीर्षक से 1907 में एक और उपन्यास लिखा। हमारे यहाँ कुछ प्रथाएं जो सामाजिक दृष्टि से उस समय भी वर्जित थीं और आज तो वैधानिक दृष्टि से भी उनको हम वर्जित मानते हैं, उनको कैसे दूर किया जाए, ऐसी समस्याओं, ऐसी चुनौतियों का सामना कैसे किया जाए, तो बिगड़े का सुधार अथवा सती सुखदेवी नाम से ये उपन्यास लिखा। और आदर्श हिंदू नाम से 1914 में एक अन्य उपन्यास भी इन्होंने लिखा। तो जो व्यक्ति का, मनुष्य का, सामाजिक का धर्म क्या हो, इसको केंद्र में रखकर ऐसे उपन्यास उन्होंने लिखे और जो भारतीय और सांस्कृतिक मूल्य हैं उनका स्मरण कराया, उनकी पुनर्प्रतिष्ठा की, उनकी पुनर्व्याख्या भी की इन्होंने ऐसे उपन्यासों के माध्यम से, ताकि पाठक को, जन समुदाय को या एक सामाजिक को उससे शिक्षा मिले, प्रेरणा मिले और वो निश्चित रूप से उसको अपने जीवन में आत्मसात भी कर सके। किशोरीलाल गोस्वामी जी के इस प्रकार के सामाजिक सांस्कृतिक उपन्यासों में जब हम बात करते हैं तो लीलावती व आदर्श सती 1901 में लिखा गया उपन्यास है। दूसरा चपला व नव्य समाज ये 1903 और 1904 के बीच का लिखा हुआ उपन्यास है। पुनर्जन्म व सौतिया डाह, सौतिया डाह, इसको लेकर 1907 का ये उपन्यास है। ऐसी अनेक समस्याएं थीं जो सौतिया डाह को लेकर भी समाज में उस तरह की समस्याएं निश्चित रूप से साहित्यकार ने बड़ी गंभीरता से उनको देखा, अनुभव किया है, तो उसको भी विषय बनाया गया। और कैसे समाज का नवनिर्माण हो, कैसे नए समाज का आह्वान करें, कैसे पौराणिक जो हमारी रूढ़ियां हैं उनका बहिष्कार करें, इनको केंद्र में रखकर इन्होंने उपन्यास लिखे। माधवी माधव व मदन मोहिनी 1903 से 1910 के बीच में ऐसे न जाने कितने उपन्यास। ऐसे एक अन्य उपन्यास है जिसका शीर्षक है अंगूठी का नगीना, ये 1918 में किशोरीलाल गोस्वामी जी ने लिखा। तो ऐसे उपन्यास लिखकर ये इन उपन्यासकारों ने समाज का मार्गदर्शन किया, उनको आईना दिखाया, उनको बताया कि हम कहाँ, किस रूप में, कैसे स्वरूप को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, कहाँ खड़े हुए हैं और हमें क्या करना चाहिए, हम क्या करें और क्या न करें, इसकी शिक्षा इन उपन्यासों के माध्यम से दी गई। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोद ने अधखिला फूल नाम से 1907 में एक उपन्यास लिखा, जिसमें तमाम तत्कालीन धार्मिक अंधविश्वासों का को उजागर किया और ये बताया कि ये धार्मिक अंधविश्वास हमें कितना पीछे खदेड़ रहे हैं, इन अंधविश्वासों से मुक्त होने की इस वर्तमान समाज की आवश्यकता है और इसके दुष्परिणामों से, ये दुष्परिणाम क्या हैं और उनसे बचने के उपाय क्या हैं, इसकी तरफ संकेत अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोद ने अपने इस उपन्यास के माध्यम से, अधखिला फूल के माध्यम से किया। एक दूसरा उनका बड़ा चर्चित और नए प्रयोग का उपन्यास है जिसका शीर्षक है ठेठ हिंदी का ठाठ। ये उन 1899 का वस्तुतः उपन्यास है और उपाध्याय जी की औपन्यासिक रचना के रूप में इस रचना ने अपनी एक विशेष पहचान भाषिक प्रयोग की दृष्टि से भी बनाई है। भाषा के जैसे रचनात्मक और नए और मौलिक प्रयोग इन्होंने किए हैं, उसमें कथा विन्यास, अगर हम कथात्मकता की दृष्टि से, औपन्यासिक तत्वों की दृष्टि से बात करेंगे तो ठेठ हिंदी का ठाठ उतना बेहतरीन उपन्यास नहीं लगेगा, लेकिन नए प्रयोगों की दृष्टि से, भाषा के चमत्कारों की दृष्टि से अगर हम देखेंगे तो ये महत्वपूर्ण प्रयास लगता है। ब्रजनंदन सहाय के दो उपन्यास इस दौर में हमें मिले, सौंदर्योपासक जिसका रचनाकाल 1911 है और राधाकांत नाम से दूसरा उपन्यास जिसका रचनाकाल 1912 है। ये दोनों उपन्यास भी बहुत लोकप्रिय हुए ब्रजनंदन सहाय के और इनको भी पढ़ा गया। इन पर बंगला उपन्यासों की प्रेम प्रधानता और मर्म स्पर्शिता, बंगला उपन्यासों में एक मूल प्रवृत्ति थी कि उसमें प्रेम केंद्र में रहता था और प्रेम का त्याग क्या है, प्रेम की साधना क्या है, प्रेम पात्र उसका आलंबन क्या है, उसका उद्दीपन क्या है, ऐसे तमाम पक्षों को उन उपन्यासों में उजागर किया गया। और बंगाल के उपन्यास इस दृष्टि से आज भी उतने ही प्रशंसनीय हैं, अभिनंदनीय हैं जितने तब थे।
ग्रामीण जीवन के चित्रण का कथानक अगर हमें देखना है तो उपन्यासकार श्री मन्नन द्विवेदी का नाम इस दृष्टि से उल्लेखनीय है। मन्नन द्विवेदी ने रामलाल नाम से 1917 में एक उपन्यास लिखा, जिसमें ग्रामीण संस्कृति का, ग्रामीण समाज की चुनौतियों का, ग्रामीण समस्याओं का बहुत ही सुंदर ढंग से, सजीव ढंग से चित्रण किया गया और एक एक तरह से उन्होंने एक बीज वपन किया, जिसका विकास आगे चलकर हम प्रेमचंद में देखते हैं। इसी तरह भावात्मकता और प्रेमाकुलता की दृष्टि से इन उपन्यासों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। राधिका रमन प्रसाद सिंह ने भी प्रेम और भाव को सन्निविष्ट करके नवजीवन व प्रेम लहरी नाम का एक उपन्यास 1916 में लिखा, जो हिंदी पाठक जगत में बहुत ही प्रशंसनीय रहा, सराहनीय रहा। इस युग के सभी उपन्यासकारों ने कुल मिलाकर अगर हम द्विवेदी युग के उपन्यासकारों और उपन्यासों के प्रदेय पर बात करें कि इन उपन्यासों ने, इनकी सृजन की प्रेरणा ने वस्तुतः दिया क्या, उसका संदेश क्या था, तो इन उपन्यासकारों ने नैतिक जीवन दृष्टि की पुनः प्रतिष्ठा की। वो नैतिकता जो धीरे धीरे हमारे समाज से मध्यकालीन जो परिवेश था, जो मानसिकता थी, जो दबाव थे, उसके कारण नैतिकता विलुप्त हो रही थी। कैसे भोग का, कैसे विलासिता का जो प्रयोग था, उसके दबाव में, जो शिकंजे में जो समाज था, उसको मुक्त करने के लिए, वहाँ से उबारने के लिए कुछ भारतीय मानव मूल्य, नैतिक मूल्य, सामाजिक मूल्य, इनकी प्रतिष्ठा करने का काम इन उपन्यासकारों ने भी प्रकारांतर से किया था। सामाजिक उपन्यासों में सुधारवादी जीवन दृष्टि केंद्र में रही। जो सामाजिक सांस्कृतिक उपन्यास थे वो तो वस्तुतः समाज को और सामाजिक को दोनों को सुधारना चाहते थे, तो सुधारवादी दृष्टि, जीवन दृष्टि रही और वेश्याओं के जीवन की समस्याओं को इन उपन्यासकारों ने अलग-अलग तरह से उजागर किया। वेश्या किस तरह से एक तिरस्कृत सामाजिक की भूमिका में अपना जीवन यापन करती है, उसको उस नर्क से कैसे निकाला जाए, उसकी इस जीवन शैली के प्रेरक कारण सामाजिक दोष, सामाजिक विद्रूपताएं कौन सी हैं, वो कौन से ऐसे चरित्र हैं जो किसी स्त्री को, किसी नारी को वेश्यावृत्ति की ओर ले जाते हैं, बाध्य करते हैं। देवदासियों की विलासिता की ओर भी इन उपन्यासों में संकेत किया गया और बताया गया कि ये देवदासियों का जो आवरण है, इसके पीछे विलास की जो लीला होती है वो क्या है और उसको सामाजिक दृष्टि से कैसे घातक मानते हुए उसके रोकने की चिंता उन्होंने की है। विधवाओं के व्यभिचार आदि का भी बहुत ही नग्न और खूब बखूबी सुंदर चित्रण, सजीव चित्रण किया गया है। तो ऐसे कुछ सामाजिक रोग थे, ऐसे कुछ सामाजिक कोढ़ थे जो इस रूप में पल रहे थे और उनसे निजात पाने के, उनसे मुक्ति दिलाने के कुछ उपाय इन उपन्यासकारों ने सामाजिक सांस्कृतिक उपन्यासों के सृजन के माध्यम से निश्चित रूप से किए थे।
इस युग में अंग्रेजी और बंगला से बहुत सारे उपन्यास हिंदी में अनुदित हुए। दरअसल यह दौर था तो वह जिसमें अनुवाद को कोई बहुत अच्छा अच्छी विधा या अच्छा माध्यम नहीं माना जाता था, बहुत ही हेय दृष्टि से देखा जाता था। लेकिन धीरे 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 ये बात समझ में आ रही थी कि अनुवाद एक रिक्ति की पूर्ति करता है, एक खाली स्थान को भरता है। जो बात जो हमारी संस्कृति में, हमारी भाषा में जो खूबियाँ, जो विशेषताएं उपलब्ध नहीं हैं, यदि वो किसी दूसरी भाषा और किसी दूसरी संस्कृति से, किसी दूसरे समुदाय या किसी दूसरे राज्य से या किसी दूसरे देश से हमें मिल सकती है और उससे हमारे समाज, हमारी संस्कृति को लाभ हो सकता है, तो अनुवाद होना चाहिए। तो इस तरह के अनुदित उपन्यासों का एक दौर भी महावीर प्रसाद द्विवेदी के युग में आया, जिसमें रेनाल्ड का लव्स ऑफ the hair इस नाम से एक उपन्यास अंग्रेजी में था, उसका हिंदी में रंग महल नाम से 1904 में अनुवाद हुआ। गंगा प्रसाद गुप्त ने यह अनुवाद किया। निश्चित रूप से हम जानते हैं कि अंग्रेजी से हिंदी या हिंदी से अंग्रेजी हो, बंगला से हिंदी या हिंदी से बंगला हो, अगर अनुवाद का काम करना है तो किसी भी अनुवादक को दोनों भाषाओं का विशेषज्ञ तो होना ही चाहिए और अनुवाद कला का, अनुवाद शिल्प का, अनुवाद की रचना प्रक्रिया का ज्ञान भी होना चाहिए। तो गंगा प्रसाद गुप्त ने अपनी प्रतिभा से बहुत सुंदर अनुवाद किया और उसकी पठनीयता हिंदी जगत में बनी। जनार्दन प्रसाद झा द्विज नाम से एक रचनाकार हैं जिन्होंने डिफो कृत रॉबिन्सन क्रूसो, डिफो लेखक हैं जिनका रॉबिन्सन क्रूसो नाम का उपन्यास है, उसका हिंदी में अनुवाद किया। और हम देखते हैं कि हमारे प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा के जो बच्चे हैं, जो स्कूली शिक्षा के बच्चे हैं, उन्होंने रॉबिन्सन क्रूसो को बहुत ही बार बार अनेक बार पढ़ा और उससे मनोरंजन भी किया। जो शैक्षिक अवकाश के दिन होते थे उसमें इसी प्रकार की गुलीवर की यात्रा, रॉबिन्सन क्रूसो जैसे उपन्यास जब वो हिंदी में आए तो हिंदी जगत में उनका स्वागत हुआ, क्योंकि उन्होंने बच्चों की मानसिकता को, बच्चों के मनोविज्ञान को ध्यान में रखकर, पाठकीय मनोविज्ञान को ध्यान में रखकर, सामाजिक मनोविज्ञान को ध्यान में रखकर इस प्रकार के सृजन किए थे। दुर्गा प्रसाद खत्री ने विक्टर ह्यूगो द्वारा लिखित लॉ मिजरेबल, लॉ मिजरेबल नाम का एक उपन्यास लिखा अंग्रेजी में, उसका हिंदी में अनुवाद अभागे का भाग्य, अभागे का भाग्य शीर्षक से 1914-15 में हुआ। तो ये अनुदित उपन्यासों की श्रृंखला में भी हम देख सकते हैं कि महत्वपूर्ण काम अनुवादकों ने या लेखकों ने किया था। महावीर प्रसाद पोद्दार ने स्टो नाम के लेखक के उपन्यास Uncle Tom's Cabin, Uncle Tom's Cabin अंग्रेजी में बड़ा चर्चित उपन्यास रहा, उसका हिंदी में अनुवाद टॉम काका की कुटिया, टॉम काका की कुटिया नाम से 1916 में किया। तो कैसे ये अलग अलग तरह के अलग अलग लेखकों के अंग्रेजी में लिखित उपन्यास हिंदी में आते गए और उपन्यास का दायरा बढ़ता गया, उसका विस्तार होता चला गया।
लाला चंद्रलाल ने स्कॉट के उपन्यास द एबट, अंग्रेजी में है द एबट, उसका हिंदी में अनुवाद रानी मेरी नाम से 1916 में किया। ये कुछ ही अनुदित उपन्यासों की चर्चा मैंने की। एक लंबी सुदीर्घ श्रृंखला परंपरा है जिनको हम देख सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, खोज भी सकते हैं। ऐसे न जाने कितने अनुदित उपन्यास हैं जो उस दौर में हमारे सामने हिंदी में अवतरित हुए। इसी तरह बंगला के बहुत सारे उपन्यासकारों, रचनाकारों के बहुत चर्चित और प्रसिद्ध उपन्यास हिंदी में अनुवाद होकर हमारे सामने आए। जिन्होंने अनुवाद किए वो बंगला और हिंदी दोनों भाषाओं के विद्वान थे। जैसे अंग्रेजी से हिंदी में आए तो अंग्रेजी हिंदी की विद्वत्ता दोनों का आधिकारिक ज्ञान भाषाओं का चाहिए था। ऐसे ही बंगला हिंदी का आधिकारिक ज्ञान जिनके पास था उनमें ईश्वरी प्रसाद शर्मा ने दामोदर मुखोपाध्याय के उपन्यासों का हिंदी में खूब अनुवाद किया। किशोरीलाल गोस्वामी ने बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के बहुत ही श्रेष्ठ और अनेक उपन्यासों का अनुवाद किया। गोपालदास गहमरी ने पंचकौड़ी डे नाम के रचनाकार बंगला के थे, उनका अनुवाद किया। जनार्दन प्रसाद झा द्विज ने रविन्द्रनाथ ठाकुर के और रमेश चंद्र दत्त के अनेक अनुवाद, अनेक उपन्यासों का हिंदी में अनुवाद किया। और अच्छी बात यह है कि ये बंगला के उपन्यास अनुवाद के बाद जब प्रकाश में आए, प्रकाशित हुए, तो हिंदी जगत ने इसे सर माथे पर बैठाया और इनका स्वागत किया, इनको पढ़ा और इन हिंदी में प्रकाशित बंगला उपन्यासों से प्रेरणा लेकर हिंदी के अनेक उपन्यासकारों ने उपन्यासों का सर्जन भी किया। कहीं उन्हें कथानक से प्रेरणा मिली, कहीं पात्रों से प्रेरणा मिली, कहीं विषयगत प्रवृत्ति से प्रेरणा मिली और उपन्यास, नए नए उपन्यास हमारे सामने आते चले गए। इस युग के अनुवादकों और उपन्यासकारों ने लोक रुचि के अनुसार बहुत सारे अनुवाद भी किए और मौलिक उपन्यास सृजन भी निश्चित रूप से किए। इस युग की मौलिक और अनुदित उपन्यास लेखन परंपरा ने आगे चलकर प्रेमचंद के उपन्यासों की एक रचनात्मक आधारशिला तैयार की। प्रेमचंद को एक बुनियाद, जो मजबूत बुनियाद थी, वो मिली और वो बुनियाद मिली द्विवेदी युग के अनुदित और मौलिक लेखन वाले उपन्यासों से। बहुत सारे उपन्यास जिनके अनुवाद हुए उन्होंने भी प्रेमचंद को प्रेरणा दी और मौलिक उपन्यासों ने भी प्रेरणा दी। प्रेमचंद का महत्वपूर्ण उपन्यास प्रेमा जो 1907 में प्रकाशित हुआ, रूठी रानी जो 1907 में प्रकाशित हुआ और सेवा सदन जो 1918 में प्रकाशित हुआ, ये तीनों उपन्यास प्रेमचंद के द्विवेदी युगीन उपन्यास हैं। 1918 तक आते आते ये युग, ये दौर अभी बदलाव की ओर उन्मुख हो रहा था, लेकिन सेवा सदन नाम का जो प्रेमचंद का एक बड़ा और बड़े फलक का और बड़े संदेश का उपन्यास है, वो 1918 में लिखा गया, प्रकाशित हुआ और द्विवेदी युग की सीमा में, परिसीमा में ही इस उपन्यास को हम देखते हैं। तो प्रेमचंद ने प्रेमा, रूठी रानी और सेवा सदन जैसे उपन्यास इस दौर में लिखे और इससे संकेत मिला कि आने वाले समय में, अगले दौर में प्रेमचंद कैसे उपन्यास देने जा रहे हैं। प्रेमचंद ने इन उपन्यासों के माध्यम से जैसे पूर्व सूचना होती है, ये पूर्व सूचना थी। इन उपन्यासों को पढ़कर हमें आने वाले महत्वपूर्ण औपन्यासिक समृद्ध संसार का आभास मिलने लगा था। ये तीनों उपन्यास समाज सुधार की विषय वस्तु वाले उपन्यास थे। प्रेमचंद तक आते आते ये जो हिंदी उपन्यास है, इसने समाज सुधार को केंद्रीय विषय बना लिया था। प्रेमचंद का अपना जो जीवन दर्शन है, उनकी अपनी जो भाषा शैली है, उनके अपने जो चरित्र हैं या पात्र हैं, जो उन्होंने आसपास के जीवन में, आसपास के संसार में देखे हैं, उन पात्रों को उपन्यासों की कथावस्तु से जोड़कर कैसे उनका रचनात्मक प्रस्तुतिकरण किया जा सकता है, ये कला जितनी बेहतरीन प्रेमचंद के पास है, उतनी दूसरे कथाकार या उपन्यासकारों के पास तुलना में नहीं है। हालांकि हिंदी के पास एक से एक बेहतरीन उपन्यासकार, कथाकार विद्यमान है। प्रेमचंद युग में भी बहुत बड़े-बड़े कथाकार हुए और प्रेमचंद के बाद के युग में भी बहुत हुए, लेकिन प्रेमचंद के पास अपना एक नज़रिया था, एक जीवन दृष्टि थी, कुछ जीवन मूल्य थे। कहीं उन्होंने राजनीतिक समस्या को उठाया तो राजनीतिक दृष्टि से उस पर बखूबी विवेचनात्मक प्रस्तुतियां की। कहीं उन्होंने कृषक जीवन को, ग्रामीण जीवन को अगर अपने उपन्यास की वस्तु बनाया तो फिर गोदान जैसा महाकाव्यात्मक उपन्यास उन्होंने दे दिया हमें। और रंगभूमि जैसे उपन्यास में सूरदास जैसे चरित्र को उठाया तो सूरदास की दृढ़ता का, संकल्प शक्ति का, संघर्षशीलता का कैसा उन्होंने अद्भुत चित्र उतारा, वो उन्होंने आसपास के समाज में देखा था। तो निर्मला जैसा उपन्यास अगर लिया तो उसकी विषय वस्तु को अलग ढंग से सामाजिक समस्या के रूप में कैसे उजागर किया जा सकता है, दहेज की समस्या हो, अनमेल विवाह की समस्या हो, ऐसी न जाने कितनी सामाजिक चुनौतियां थी, उनको उन्होंने उसमें पिरो दिया। कोई भी उपन्यास अगर हम प्रेमचंद का लें, और न केवल उपन्यास, प्रेमचंद की 300 से ज़्यादा कहानियां हैं, उन कहानियों में भी जिस तरह की रचनाशीलता और जिस तरह की बनावट प्रेमचंद के पास है, वो द्विवेदी युग की जो आधारशिला तैयार हुई थी, उस आधारशिला ने ही प्रेमचंद को एक तरह से मार्ग दिखाया, उसका मार्ग प्रशस्त किया उनका। तो प्रेमचंद के उपन्यास और कथा लेखन में प्रवेश करते हुए जो जो उपन्यासों की कथा वस्तु थी वो सुरुचिपूर्ण, मनोरंजक या जासूसी आदि से निकलकर धीरे धीरे वो जीवन की वास्तविकता को उजागर करने की ओर बढ़ने लगी थी। जैसा प्रेमचंद ने कहा भी है कि मानव जीवन का चित्र है उपन्यास, मनुष्य की सामाजिक जो जीवन शैली है उसका प्रतिबिंब है उपन्यास, तो उन्होंने उसको बाकायदा अपने उपन्यासों में उतारा भी। प्रेमचंद ने कौतूहल, प्रेम की चुहलबाजी, अय्यारी, रहस्यात्मकता, जासूसी और केली क्रीड़ा जैसे अनेक ऐसे विषय जो प्रारंभ में भारतेंदु युग में और बाद में द्विवेदी युग में दिखाई पड़ते हैं। ऐसी प्रवृत्तियों को, ऐसी विशेषताओं को प्रेमचंद ने अपने उपन्यासों से दूर रखा और उन्होंने अपने उपन्यास की आधारभूमि तैयार करते हुए दरअसल अगर बाल मनोविज्ञान को ध्यान में रखकर चल रहा है तो बाल मनोविज्ञान को बखूबी प्रामाणिक रूप से उन्होंने औपन्यासिक और कथात्मक रचनाओं में उतारा, चाहे उनकी कहानियों को देखें या उपन्यासों को देखें। अगर कहीं मान लीजिए कृषक समुदाय में से निकलकर आते हुए युवा वर्ग की आधुनिक चेतना को वो विषय बनाना चाहते हैं तो उन्होंने उसको भी समाज के सामने बहुत ही सुंदर ढंग से प्रस्तुत किया, उजागर किया। इसी तरह माने भारतीय नारी का जो संकल्प है, भारतीय नारी की जो छवि है, उस छवि को, उसके चारित्रिक वैशिष्ट्य को उपन्यासों के माध्यम से उन्होंने एक प्रकार से प्रतिष्ठित किया, बल्कि उसकी नवीन व्याख्या भी की। ये काम भी प्रेमचंद ने किया। तो भारतेंदु युग में, द्विवेदी युग में जहाँ अय्यारी थी, जासूसी थी, अद्भुत और अनोखे किस्से, किस्सा गोई थी, रहस्य रोमांच था, वो एक अलग तरह की दुनिया, एक अलग तरह का संसार था जहां वो उपन्यासकार हमें ले जाते थे और उनका उद्देश्य केवल और केवल मनोरंजन होता था कि आप समय आपको बिताना है, मनोरंजन करना है, उपन्यास पढ़ो और पढ़ने के बाद उसे फिर वहीं छोड़ दो। लेकिन इधर जो प्रेम बाद में महावीर प्रसाद द्विवेदी के युग के बाद जो युग आ रहा है, जिसका प्रवर्तन मुंशी प्रेमचंद कर रहे हैं, जिनको हिंदी का कथा सम्राट कहते हैं, उपन्यास सम्राट कहते हैं, वो जब इस दिशा को बदल रहे हैं तो एक प्रकार से उपन्यास का एक नया चेहरा हमारे सामने आ रहा है, एक नया रूप हमारे सामने आ रहा है, एक नई दिशा हमारे सामने आ रही है। इसलिए उनके औपन्यासिक पूरे समग्र विधान में हम जब उपन्यास के तत्वों की दृष्टि से विचार करते हैं तो तत्वों को उपन्यास से जोड़ते हुए उन्होंने एक नया रूप, एक नई छवि प्रदान करने का महत्वपूर्ण काम किया है। और प्रेमचंद ने न जाने कितने उपन्यासकारों को प्रेरणा दी है। प्रेमचंद की रचनाएं पढ़कर हिंदी ने न जाने कितने रचनाकार पैदा किए हैं। तो एक प्रकार से प्रेमचंद कथा शिक्षक के रूप में भी हमारे सामने आते हैं और रोचकता भी है और शिक्षा भी है, ज्ञान भी है और मनोरंजन भी है। और कहीं-कहीं जो एक छुपा हुआ उद्देश्य है प्रेमचंद का, वो ये है कि समाज के आदर्श को भी सामने रखें और समाज के यथार्थ को भी सामने रखें। इसलिए प्रेमचंद के बारे में कहा जाता है कि उनका जो वैशिष्ट्य है वो आदर्शोन्मुखी यथार्थवाद की ओर अंतिम दौर तक आते आते, जो गोदान उपन्यास है वहाँ तक आते आते प्रेमचंद आदर्शवादी नहीं रह पाते। कफन कहानी तक आते आते प्रेमचंद आदर्शवादी नहीं रह पाते। लेकिन वो प्रेमचंद अगर कफन कहानी की बात करते हैं तो वो कुछ लोग जैसा मान लेते हैं कि वो मृत्यु की कथा है, वो ऐसा नहीं है। ऐसा भी समालोचकों ने सिद्ध किया है और चर्चा की है कि वो जीवन की वास्तविकता की कथा है। मनुष्य जीवन में जो संघर्ष है उसके कितने आयाम हैं, उसका क्या स्वरूप है, ये तमाम मुद्दे हम महावीर प्रसाद द्विवेदी युग में जो विलुप्त थे, जो हम नहीं देख पा रहे थे, ये तमाम मुद्दे हमें आगे चलकर प्रेमचंद युग में उसके कथा संसार में देखने को मिलते हैं। हालांकि इस पर हम चर्चा अगले चरण में विस्तार से करेंगे। तो हम देख सकते हैं कि प्रेमचंद ने कौतूहल की दुनिया की जो दीवार थी, अय्यारी और रोमांच की दुनिया की जो दीवार थी, उसको तोड़ा और प्रेम की चुहलबाजियां, जो प्रेम प्रसंग थे, किस्सा गोई थी, संबंधों की उस समाज के सापेक्ष व्याख्याएं की जा रही थीं, उनको उन्होंने वहां से बदलने की कोशिश की। आदर्श प्रेम की प्रतिष्ठा भी प्रेमचंद ने की और समाज के रोग या कोढ़ वेश्या समाज की समस्याओं की भी उन्होंने उपन्यासों में समावेश करके चिंता की। तो प्रेमचंद एक समाज सुधारक के रूप में, एक सामाजिक चिंतक के रूप में, एक संपादक के रूप में, एक अनुवादक के रूप में, एक रचनाकार के रूप में, न जाने कितने ऐसे रूपों को ध्यान में रखकर वो हमारे सामने आते हैं। तो जीवन की वास्तविक समस्याओं को अगर कथा संसार में उकेरने की शुरुआत हुई है तो वो प्रेमचंद के आगमन से हुई है। इस दृष्टि से हम देख सकते हैं कि भारतेंदु युग में उपन्यासों का जो स्वरूप था वह द्विवेदी युग तक आते आते एक अलग दिशा की ओर, एक अलग दशा की ओर, एक अलग चिंतन की ओर चला। और द्विवेदी युग जिसे सुधार काल के रूप में हम देखते हैं, द्विवेदी जी ने अपनी पत्रिका के माध्यम से उपन्यास लेखन, कथा लेखन आदि को, काव्य लेखन आदि को, सृजन धर्मिता आदि को कैसे प्रेरित किया, उसको हम देखते हैं। वो परिवर्तन धीरे धीरे प्रेमचंद युग तक आते आते हो गया था। हिंदी उपन्यास को प्रेमचंद का नेतृत्व वस्तुतः इसी समय चाहिए था। प्रेमचंद एक एक ऐसे लीडर के रूप में, एक ऐसे नेता के रूप में हमारे सामने आते जब समाज को, हिंदी जगत को, हिंदी पाठक समुदाय को उनकी ज़रूरत थी। तो प्रेमचंद के आने से निश्चित ही हिंदी उपन्यास विधा को एक नई दिशा मिली, एक नई शक्ति मिली, एक नया बल मिला। यह वस्तुतः प्राथमिक दो जो हमारे चरण थे, जिसको हमने जब हम चर्चा कर रहे थे प्रारंभ में तो हमने कहा था कि इतिहासविदों ने या समालोचकों ने Hindi Upanyas Ki Vikas Yatra को जब सुविधा की दृष्टि से विभक्त किया तो तीन खंडों में विभक्त कर दिया गया। पहला था प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यास, जिसमें भारतेंदु और द्विवेदी युग की बात हम कर चुके हैं। दूसरा था प्रेमचंद युगीन हिंदी उपन्यास, जिसकी चर्चा अभी हम आगे की श्रृंखला में करेंगे। और तीसरा है प्रेमचंदोत्तर उपन्यासों का युग। प्रेमचंदोत्तर उपन्यासों का युग अगर कालखंड के आधार पर, समय सीमा के आधार पर देखें तो थोड़ा लंबा समय है। लेकिन प्रेमचंदोत्तर हिंदी उपन्यास लेखन में एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि उसमें जो समकालीन उपन्यास लेखन है, जिसकी सोच प्रेमचंद की उपन्यास लेखन की सोच से अलग है, जिसमें नए नए प्रयोग किए गए, उन उपन्यासों में कहीं कहीं कथावस्तु की दृष्टि से, मनोवैज्ञानिकता की दृष्टि से, कहीं आंचलिकता की दृष्टि से, कहीं सामाजिकता और सांस्कृतिकता की दृष्टि से अलग अलग तरह के प्रयोग किए गए। अगर ऐतिहासिक उपन्यासकारों पर बात करेंगे तो फिर बहुत सारे ऐसे उपन्यासकार आए जिन्होंने ऐतिहासिक एक से एक बड़े उपन्यास लिखे। जब हम प्रसाद की बात करेंगे तो प्रसाद जो महाकवि हैं, प्रसाद जो निबंधकार भी हैं, प्रसाद जो बहुत बड़े नाटककार भी हैं, वो बहुत बड़े उपन्यासकार भी हैं। उन्होंने कंकाल और तितली जैसे बहुत सुंदर दो उपन्यास लिखे, इरावती जैसे रचना का उन्होंने सृजन करके हमारे सामने प्रस्तुत किया। इलाचंद जोशी की बात करेंगे तो वो न जाने कितने एक से एक बढ़िया ऐतिहासिक उपन्यासों का सृजन करते हुए हमारे सामने आते हैं। अमृतलाल नागर एक बहुत बड़ा नाम है। इसी तरह भगवती चरण वर्मा एक बहुत बड़ा नाम है। अज्ञेय एक बहुत माने उपन्यास के क्षेत्र में बहुत ही उल्लेखनीय नाम है। तो हम एक के बाद एक ऐसे तमाम रचनाकारों की चर्चा करेंगे, लेकिन वो प्रेमचंद युग के बाद के उपन्यासकारों में। अब प्रेमचंद युग की तरफ जब हम बढ़ेंगे तो <clears throat> निश्चित रूप से हम देखेंगे कि प्रेमचंद के नेतृत्व में समकालीन उपन्यास लेखन करने वाले कौन-कौन से और रचनाकार हैं, उन्होंने कैसे कैसे उपन्यास हमें दिए, स्वयं प्रेमचंद ने कितने बड़े-बड़े और कितने महत्वपूर्ण उपन्यास हमें दिए, जो विश्व साहित्य की तुलना में हम उन उपन्यासों को रखकर देखते हैं, चाहे वो बात गोदान की हो, चाहे वो बात गबन की हो, चाहे वो बात कर्मभूमि और रंगभूमि की हो, कायाकल्प की हो, या अन्य ऐसे अनेक उपन्यासों की चर्चा हम कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर महावीर प्रसाद द्विवेदी युग में जो उपन्यासों का स्वरूप था उसको आज के इस कार्यक्रम में हमने जाना और उन उपन्यासकारों से हम परिचित हुए, उनका साक्षात्कार हमने किया, उनकी रचनाओं के बारे में, उनकी विषय वस्तु के बारे में हमने जाना। अगले एपिसोड में, अगली अगले चरण में हम प्रेमचंद युगीन हिंदी उपन्यासों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। मैं समझता हूँ कि आज के लिए यही पर्याप्त है।
हम देखते हैं कि हर युग में कंटिन्यूटी एंड चेंज दो तरह के धारा चलते रहती है।
जी।
एक तो कुछ जो तत्व होते हैं वो कंटिन्यू करते हैं और कुछ तो ऐसा कौन कौन से तत्व थे जो युगीन, द्विवेदी युगीन और उसके पहले जो युग का था और बाद में जो चलता रहा और उस पर लोग प्रयोग करते रहे?
जी। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात है कि साहित्यकार जो होता है वो समाज का चितेरा होता है, वो समाज को बड़े निकट से देखता है। तो भारतेंदु युग में भी, द्विवेदी युग में भी, या प्रेमचंद युग में, या बाद के युग में भी समाज के उन पक्षों की ओर इन उपन्यासकारों का ध्यान निश्चित रूप से गया जो समाज की कमियों को, त्रुटियों को, विद्रूपताओं को किसी न किसी रूप में उजागर करना चाहते हैं। कुछ रूढ़ियां, कुछ ऐसी समस्याएं जिनका सामाजिक सामना कर रहा है लेकिन हम उससे मुक्त नहीं हो पा रहे। तो एक तो वो परंपरा है जो निश्चित रूप से भारतेंदु युग में भी विद्यमान थी, द्विवेदी युग में भी, क्योंकि साहित्यकार का संबंध सामाजिक सरोकारों से सर्वोपरि होता है, सबसे पहले होता है।
ये तो विषय वस्तु के ऊपर अगर शिल्प के दृष्टि से देखें तो।
जी, शिल्प की दृष्टि से मैं समझता हूँ कि वो क्रमशः विकास हुआ है, परिवर्तन हुआ है और वो समय सापेक्ष है। जो भाषा का स्वरूप जैसा भारतेंदु युग में खड़ी बोली हिंदी का रूप था, वो द्विवेदी युग तक आते आते और परिष्कृत हो गया। तो उपन्यास के शिल्प में जो अगर हम शास्त्र की दृष्टि से उपन्यास के शिल्प पर बात करें तो उसमें कोई मूलभूत परिवर्तन जिसको हम कहें कि साहब ये बदल गया, ऐसा तो नहीं, लेकिन समय सापेक्ष परिवर्तन भाषा और भाषा के अंगों को लेकर, उपकरणों को लेकर और उसकी बुनावट को लेकर होता रहा। वो वो परिवर्तन हमें प्रेमचंद के बाद के उपन्यासों में खूब मिलता है, जहां पर एकालाप के रूप में भी उपन्यास मिलेगा, जहां पर मनोवैज्ञानिकता के आधार पर भी, मनोविश्लेषण के आधार पर भी उपन्यास मिलेंगे। तो वो वहाँ परिवर्तन हुआ है और वह भी निश्चित रूप से समय सापेक्ष है। जैसा जैसा प्रभाव हम पर पाश्चात्य संस्कृति का, पाश्चात्य औपन्यासिक रचनाओं का पड़ता गया, उस तरह से उन रचनाकारों ने भी अपनी सृजनशीलता में वो उस परिवर्तन को शामिल किया। उसकी चर्चा अभी आगे हम साथ साथ करते चलेंगे और मुझे लगता है कि वो रहेगा, पहुंचेगा।
तो मतलब हर युग के साहित्यकार अपने समय में समय को दृष्टि में रखते हुए प्रयोग करते रहे, ये हम लोग कह सकते हैं।
जी जी बिल्कुल, हर साहित्यकार ने, क्योंकि समाज से विमुख होकर कोई रचनाकार चल ही नहीं सकता। अब समाज चाहता है मनोरंजन, तो फिर समाज को उपन्यासों के माध्यम से मनोरंजन परोसा गया। उसमें जासूसी का, रहस्यात्मक घटनाओं का, चमत्कारों का, आश्चर्यजनक अद्भुत घटनाओं का समावेश कर लिया गया। समाज चाहता था कि समाज की कुछ संकटों को, चुनौतियों को जनता के सामने, व्यवस्था के सामने उजागर किया जाए, तो द्विवेदी युग में आकर ऐसी कुछ घटनाओं को उजागर करने का, क्योंकि उस समय का जो सामाजिक तमाम समाज सुधार की संस्थाएं थी, चाहे वो आर्य समाज हो, चाहे राजा राममोहन राय हो, उनका जो दबाव था वो साहित्य और साहित्यकारों पर था, और कहीं ना कहीं उसका प्रतिबिंब हमें इन रचनाओं में मिलता है निश्चित रूप से।
ओके। सो मित्रों, इन्हीं शब्दों के साथ आज के व्याख्यान को यहीं विराम देते हैं। आप सबको धन्यवाद और आपकी ओर से Dr. P. C. Tandon साहब को भी बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.
नमस्कार।